मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। जब से हम बात करें कि इस पृथ्वी पर मानव जीवन की शुरुआत हुई है, तब से लेकर आज तक मतलब निरंतर मनुष्य ने सभ्यता की नवीन नवीन नई नई सीढ़ियों को पार करते हुए आज एक जो आधुनिक प्रौद्योगिकी का जीवन हम कह सकते हैं, जो हम आधुनिक सभ्यता वाला जीवन जब हम बात करते हैं तो हम तकनीक और प्रौद्योगिकी की बात करते हैं। यहाँ तक के सफ़र की जब हम बात करते हैं तो इसमें जो नित नए परिवर्तन किए हैं, किसने किए हैं? मनुष्य ने ही किए हैं। वो अपने बुद्धि, कौशल और जो उसकी विकास क्षमता है, इन सभी का प्रयोग करके, इसके माध्यम से नवीन तकनीकियों का, प्रौद्योगिकी का प्रयोग करके वो आधुनिक सफ़र या हम कहें कि वर्तमान समय तक इस समय में वो पहुँचा है। तो जब हम आदि मानव का जो समय है वो देखते हैं और वर्तमान सभ्य समाज की जब हम बात कर रहे हैं तो इस पूरे दौरान, इस समय अंतराल के दौरान हम देखते हैं कि बहुत से चेंजेस, बहुत सारे परिवर्तन जो हैं वो मनुष्य ने किए हैं। और ये आ, उसके हम कह सकते हैं इंडिकेटर के रूप में आ, काम कर रहे हैं, ये जो चेंजेस आए हुए हैं। तो शुरुआत से ही जब से वो इस धरती पर आया है, तब से उसे अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए, अपने जीवन की आवश्यकता की पूर्ति के लिए, अपने जीवन को चलाने के लिए उसे कोई ना कोई कार्य जो है वो करना पड़ता है। और आ, पहले की जब हम बात करें तो शुरुआत में तो सिर्फ उसकी आवश्यकता जो थी, हम कह रहे हैं कि जीवन की आवश्यकता, तो उसकी आवश्यकता बहुत ही सीमित थी और वो भोजन तक ही आ, आ, सीमित थी। तो उस भोजन की आवश्यकता की पूर्ति के लिए वो आखेट या जो कंदमूल फल है, वन जो उत्पाद है, उनका वो संग्रह करता था, या आ, आ, पशुओं का, पशु पक्षियों का शिकार करके वो अपने भोजन की आवश्यकताओं की पूर्ति कर लेता था। लेकिन आदि मानव के बाद हम निरंतर जब समय में जो चेंजेस आते गए या समय आगे की तरफ बढ़ता गया और मनुष्य जो है वो नए परिवर्तन की ओर बढ़ता गया, तब हम उसमें देखते हैं कि उसकी आवश्यकताएं भी जो हैं वो बढ़ती गईं।
आवश्यकताएँ बढ़ती गई मतलब फिर जब वो हम आखेट की बात कर रहे हैं या भोजन संग्रह की बात कर रहे हैं, फिर धीरे धीरे वो कृषि करना सीख गया। जब कृषि करना वो सीखा तो हम कह सकते हैं कि वो स्थायी तौर पर एक जगह आ, किसी आ, हम कहें कि समूह के रूप में उस व्यक्ति ने निवास करना या रहना सीखा, या हम कहें कि उसको आवश्यकता महसूस हुई कि जब कृषि का विकास हुआ तो उसे लगा कि नहीं, हमें यहीं पर रहकर ये कृषि कार्य करना चाहिए। तो स्थायी रूप से उसके जीवन निर्वाह करने की शुरुआत कृषि से ही हुई और जब वो कृषि कार्य करना सीख गया तो हम कहें कि फिर धीरे-धीरे कृषि औजारों की आवश्यकता महसूस हुई और पहले वो प्राथमिक कार्य तक या प्राथमिक व्यवसाय तक सीमित था और उसके बाद हम देखते हैं कि कृषि औजार या उपकरण का जो आविष्कार है वो क्रमशः मनुष्य को प्राथमिक से द्वितीयक व्यवसाय की तरफ आगे बढ़ाया। फिर निरंतर कृषि औजार और उपकरण की नई-नई तकनीक जो है उसे ढूंढा गया और हम देखेंगे कि कृषि उत्पाद में भी वृद्धि हुई। कृषि उत्पाद में वृद्धि हुई तो वो एक्सेस में हुआ कि जितनी मनुष्य की आवश्यकता थी उससे वो अतिरेक में उत्पादन हुआ। और फिर चूंकि वो सभ्य समाज की तरफ आगे बढ़ रहा था तो वो खुद अपने तक सीमित नहीं था, फिर वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर रहने वाले लोगों से उसका मेल मिलाप हुआ, मिलना जुलना हुआ और इन सब के लिए किस चीज़ की आवश्यकता महसूस हुई? व्यापार की और परिवहन की। जब वो अपने अतिरेक उत्पादन को दूसरे जगह निर्यात कर रहा है या हम कहें कि उसे बेचकर उससे आय प्राप्त करना, आ, उसने, उसकी इच्छा हुई कि वो अपने अतिरेक उत्पादन को दूसरे लोगों तक पहुंचाए और उसके बदले वो कुछ इनकम उनसे प्राप्त कर ले। तो इससे हम कहें कि उन उत्पादों को दूसरे स्थान तक पहुंचाने के लिए या दूसरे स्थान में रह रहे लोगों के लिए संपर्क बनाने के लिए व्यापार और परिवहन की जो है वो शुरुआत हुई। फिर क्रमशः धीरे-धीरे विकास होता गया और संचार और परिवहन के नित नई तकनीकों का भी विकास किया गया। तो हम सीधी सी बात कर लें कि आदि मानव के से लेकर आधुनिक सभ्य समाज तक का जो विकास हुआ, इस दौरान मनुष्य की जो आवश्यकताएं थी वो निरंतर भोजन की आवश्यकता के बाद फिर आवास और वस्त्र की आवश्यकता और धीरे-धीरे और उसकी जो हम कहें कि नई-नई आवश्यकताओं ने जन्म लिया और मनुष्य को एक सभ्य समाज की मंजिल तक पहुंचाया।
तो ये जो परिवर्तन हमने देखे, तो शुरुआत में हमने बात की कि उसकी आवश्यकता भोजन तक सीमित थी, तो इस भोजन के लिए क्या करता था वो? आप सामने देख पा रहे होंगे यहाँ पर कुछ जनजातियां जो हैं वो पशुओं का शिकार करती हुई नजर आ रही हैं, या कुछ लोग यहाँ नजर आ रहे हैं जो वनों से फलों को, पत्तियों को इकट्ठा कर रहे हैं। तो पहले जो आवश्यकता थी, चूंकि ये भोजन तक सीमित थी, जो उनके प्राथमिक व्यवसाय या प्राथमिक क्रियाओं तक ही सीमित थी, जिसमें हम भोजन या आखेट करना या संग्रहण करने की जब हम बात करते हैं तो ये चीज़ें उसमें आती थीं। और फिर धीरे-धीरे परिवर्तन ने उनकी नई आवश्यकताओं को जन्म दिया और हम देख रहे हैं कि हम एकदम नवीनतम प्रौद्योगिकी के युग में रह रहे हैं। तो भाई बात हुई कि ये हम जब बार-बार बोल रहे हैं कि प्राथमिक व्यवसाय या द्वितीयक कार्य, द्वितीयक व्यवसाय, तो ये क्या है? प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक, ये क्या है? तो मनुष्य की जो आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जब वो कार्य, कोई भी कार्य करता है और वह कार्य जिस कार्य को करने से उसे आय प्राप्त होती है, तो हम उसे आर्थिक क्रिया कहते हैं। हम सीधे शब्दों में कहें कि मनुष्य के द्वारा किया जाने वाला वह आर्थिक कार्य जिससे उसे आय प्राप्त होती है, उसे आर्थिक क्रिया कहते हैं। तो भाई आर्थिक क्रिया मतलब क्रियाएं तो बहुत सारी हो सकती हैं। आर्थिक का नाम हमने उसे इसलिए दे दिया क्योंकि उससे आय प्राप्त हो रही है। तो ये आर्थिक क्रियाएं भी अलग-अलग प्रकार की होती हैं, जिसमें हम देख रहे हैं पहला है प्राथमिक व्यवसाय या प्राथमिक क्रिया, द्वितीयक व्यवसाय या द्वितीयक क्रिया, तृतीयक व्यवसाय या तृतीयक क्रिया और चतुर्थक व्यवसाय या चतुर्थक क्रियाकलाप। इसके आगे भी और कुछ क्लासिफिकेशन किए गए हैं, जैसे पंचम क्रियाकलाप। तो वो चतुर्थक और जो पंचम क्रियाकलाप हैं वो लगभग एक ही रेंज में आते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं प्राथमिक व्यवसाय की। प्राथमिक व्यवसाय के अंतर्गत हमने कहा था, प्राथमिक व्यवसाय वे होते हैं जो सीधे प्रकृति के संसाधनों का उपयोग करते हैं, या वह कार्य जिसमें हम प्रत्यक्ष तौर पर या सीधे तौर पर प्रकृति द्वारा जो दिए गए प्राकृतिक संसाधन हैं उनका प्रयोग करते हैं और उनसे आय प्राप्त करते हैं, तो उसे हम प्राथमिक व्यवसाय कहते हैं।
अब प्रकृति द्वारा प्रदत्त प्राकृतिक संसाधन तो कौन-कौन से हैं जो प्रकृति द्वारा हमें प्रदान किए गए हैं और उसे हम सीधे तौर पर कैसे उपयोग कर रहे हैं? तो पहले हम देख लेते हैं कि ये प्राथमिक व्यवसाय जो हैं वो कितने प्रकार के होते हैं। तो पहला है आपका आखेट या शिकार करना, अभी हमने बात की ही थी इस पर। दूसरा है आपका संग्रहण या भोजन का संग्रहण करना। तीसरा मछली पकड़ना। और मछली पकड़ने का कार्य हम सभी को पता है, जितने भी जो महासागरी तटीय क्षेत्र हैं या नदियों के किनारे, तालाबों के किनारे, ये कार्य जो है वो स्थानीय तौर पर किया जाता है। और अब वर्तमान समय में हम देखें तब तो इसका बहुत बड़े या वृहद पैमाने पर व्यवसायीकरण कर लिया गया है। खैर वो एक अलग चीज़ है, लेकिन हम स्थानीय तौर पर बात करें तो ये मछली पकड़ने का कार्य जो है वो बहुत सारी जो तटीय क्षेत्र में जनजातियाँ रहती हैं उनके द्वारा अपने जीवन का पालन पोषण करने के लिए, अपने जीवन की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए यह कार्य किया जाता है। फिर हम देखते हैं वनों से लकड़ी काटने का कार्य, फिर पशुपालन है, पशुपालन के साथ कृषि और खनन, ये जो कार्य हैं ये आपके प्राथमिक व्यवसाय के अंतर्गत आते हैं। और आ, हमने जैसा अभी बात की थी कि ये सीधे तौर पर जो प्रकृति के द्वारा प्राकृतिक संसाधन या संसाधन प्रदान किए जाते हैं उसका प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष तौर पर या सीधे तौर पर हम उपयोग करते हैं। तो भाई वन जो है, वनों से हम एक वन एक प्राकृतिक संसाधन है और इस वन में जितने भी वृक्ष या जो वनस्पतियां मिल रही हैं उनका हम प्रत्यक्ष तौर पर प्रयोग करते हैं। अभी हमने देखा ना कि तेंदुपत्ता का संग्रहण कार्य किया जा रहा है, अलग-अलग प्रकार के कंदमूल फलों का जो संग्रहण है वो किया जाता है। हम आ, देखें कि शिकार का कार्य या आखेट, जब एकदम आदि मानव के समय की हम बात करें, हालांकि अभी भी बहुत सी ऐसी जनजातियां हैं जो ये आखेट का कार्य करती हैं या पशुओं का शिकार करती हैं और अपना जीवन यापन करती हैं। लेकिन जब हम प्राचीन समय या आदि मानव के युग में जाएं तो हम देखेंगे कि तब ये एक वृहद पैमाने पर होता था और ये एक ही साधन था या एक ही सोर्स था जिसके माध्यम से लोग जो उस टाइम मनुष्य थे, मनुष्य थे वो अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करते थे, फिर चाहे भोजन की हो या वस्त्र या आ, हम आवास की बात करें। तो हम इन पर एक एक करके चर्चा करेंगे, लेकिन हम पहले ये देख लेते हैं कि ये जो प्राकृतिक संसाधन हैं इनकी आ, जो प्रयोग किए जा रहे हैं, जिसको हम किसके अंतर्गत ले रहे हैं, प्राथमिक व्यवसाय के अंतर्गत। तो प्राथमिक व्यवसाय की क्या-क्या विशेषताएं होती हैं? पहला तो इस प्राथमिक व्यवसाय में या प्राथमिक कार्यों में मनुष्य जो है वो प्रकृति के द्वारा जो संसाधन प्रदान किए गए हैं, प्राकृतिक संसाधन, उनका सीधे तौर पर या प्रत्यक्ष तौर पर प्रयोग करता है। दूसरा हम देखते हैं कि इन व्यवसायों में जो प्राकृतिक संसाधन होते हैं, जिनका जैसे हम जो भी प्राकृतिक संसाधन प्रयोग कर रहे हैं, चाहे हम वनों की बात करें, जीव जंतुओं की बात करें, कृषि की बात करें, तो ये सभी जो हैं वो किस पर डिपेंड करते हैं? उस स्थान की जलवायु, वहाँ पर भूमि की बनावट, वहाँ पाई जाने वाली जो मिट्टियाँ हैं या वहाँ पर मिलने वाली वनस्पतियाँ, इन सभी पर डिपेंड करता है कि वहाँ पर किस प्रकार का प्राथमिक कार्य या प्राथमिक व्यवसाय जो है वो किया जाएगा। फिर इसके बाद हम देखें कि इन प्राथमिक कार्यों से या हम प्राइमरी जो ऑक्यूपेशन हम बात कर रहे हैं, इनमें जो संसाधन हमें प्राप्त होते हैं उन्हें हम भोजन के रूप में तो प्रयोग करते ही हैं, लेकिन साथ ही साथ ये उद्योगों के लिए एक कच्चे माल का भी कच्चे माल के रूप में भी प्रयोग में लाए जाते हैं। जैसे कि हम अपने आसपास पोहा उद्योग की बात कर लें, चिवड़ा उद्योग की बात कर लें, राइस मिल्स हैं, तो इनके लिए कच्चा माल कहाँ से मिल रहा है? इनके लिए कच्चा माल आपको वहाँ पर खेतों से या खेतों में उगने वाले उगने वाली जो फसल है हमारी धान, उससे वो धान जो है या चावल जो है वो एक कच्चे माल के रूप में वहाँ पर प्रयोग में लाया जा रहा है। उद्योग स्थापित कर रहे हैं हम सूती वस्त्र उद्योग। तो ये सूती वस्त्र उद्योग के लिए प्रमुख रूप से जिस पर ये आ, उसकी आधारशिला हम कह सकते हैं, जिसके बिना आ, उस उद्योग का कोई अस्तित्व ही नहीं होगा। तो ये कच्चा माल उससे कहाँ से मिल रहा है? कॉटन चाहिए हमें, कपास। तो ये कपास भी कहीं ना कहीं खेतों से आ रहा है और ये खेत में जो उगाया जा रहा है कपास, वो एक प्राथमिक व्यवसाय है। फिर हम बात कर ले एल्यूमिनियम उद्योग की, लौह इस्पात उद्योग की, फिर चाहे हम शक्कर उद्योग की बात कर लें, जूट उद्योग की बात कर लें, इन सभी के लिए हम किसी भी उद्योग की बात करें तो इन सब के लिए कच्चा माल जो है वो हमारे प्रकृति के द्वारा या हम कहें कि प्राथमिक कार्यों से ही कच्चा माल जो है वो प्राप्त होता है। फिर हम शक्कर उद्योग के लिए गन्ने की बात कर लें, लौह इस्पात उद्योग के लिए खनन भी जो है वो हमारा एक प्राथमिक व्यवसाय है और लौह इस्पात उद्योग के लिए लौह अयस्क जो एक प्रमुख कच्चा माल है वो भी हम धरातल से आ, उसके गर्भ को खोदकर चट्टानों के बीच से उस अयस्क को हम प्राप्त करते हैं।
तो भोजन की आपूर्ति तो होती ही है प्राथमिक व्यवसाय से, लेकिन अलग-अलग प्रकार के उद्योगों के लिए कच्चा माल भी हमें इसी प्राथमिक व्यवसाय के द्वारा ही प्राप्त होता है। अब हम बात करते हैं जो प्रमुख आर्थिक क्रियाएँ, जिसमें हमने क्रम से मुख्य रूप से जो आठ प्राथमिक आर्थिक क्रियाओं की बात की थी, उसमें एक-एक करके चर्चा कर लेते हैं, जिसमें पहला है आपका आखेट या शिकार करना। आखेट या शिकार जो है ये आपके हम कहें कि सबसे प्राचीनतम जो है वो आर्थिक क्रिया है और हमने, हम कई बार अभी रिपीट कर चुके हैं कि हम आदि मानव के समय की बात कर रहे हैं और तब मनुष्य जो है वो अपने भोजन की आवश्यकता की पूर्ति सिर्फ और सिर्फ आखेट और शिकार करके करता था। और आप इस पिक्चर से बहुत अच्छी तरह से समझ पा रहे होंगे कि इन जनजातियों का जो जीवन है वो पूरी तरह से आखेट और शिकार पर निर्भर था। हाँ, तब हम पिछड़े समय की बात कर रहे हैं। हाँ, तो पिछड़े समय की जब हम बात कर रहे हैं मतलब तब मनुष्य ने उतनी अपनी प्रौद्योगिकी या तकनीक का विकास नहीं किया था। तो इसके लिए शिकार के लिए किसी भी प्रकार की नवीनतम तकनीक की आवश्यकता नहीं होती थी। और दूसरी चीज़ हम ये देखें कि ये एक बहुत शीत, बहुत ठंडे क्षेत्रों में या बहुत गर्म क्षेत्रों में जो है ये कार्य आखेट का किया जाता है। दूसरा हम देखें कि इसके लिए बहुत अधिक पूंजी की आवश्यकता नहीं होती आखेट के लिए, मतलब भाले का प्रयोग कर लिया जा रहा है और प्राचीन समय में तो किसी नुकीले पत्थर के प्रयोग के द्वारा ही शिकार जो है वो किया जाता था। तो हम देख रहे हैं कि एक नुकीले पत्थर के द्वारा ही जब पशुओं का शिकार कर लिया जा रहा है तो इसका मतलब ये है कि इसके लिए बहुत ज़्यादा नवीनतम तकनीक की भी आवश्यकता नहीं होती। तो हम कम पूंजी में और निम्न स्तरीय तकनीक के द्वारा भी ये कार्य जो है वो कर लिया जाता है। फिर हम देखें कि चूँकि ये तुरंत अपनी आवश्यकता की पूर्ति के लिए किया जाता है तो इसमें किसी भी प्रकार से भोजन जो है वो अतिशेष नहीं बचता। मतलब तुरंत की आवश्यकता की अपनी पूर्ति के लिए ये जो है वो शिकार किए और अपनी भूख मिटा लिए। इसमें स्टोर करने वाली प्रवृत्ति जो है वो नहीं देखी जाती।
फिर प्रति व्यक्ति हम देखें कि जब हम प्राथमिक व्यवसाय की बात कर रहे हैं तो इसमें प्रति व्यक्ति उत्पादन भी कम होता है। मतलब हर व्यक्ति अपनी आवश्यकता के लिए, अपने भोजन की, अपने आवास की, अपने वस्त्र की आवश्यकता के लिए यह कार्य कर रहा है, तो इसमें उत्पादन भी जो है वो कम होता है, सीमित रूप में होता है, वो सिर्फ अपनी ही आवश्यकता की पूर्ति के लिए ये कार्य करता है। अब हम देखते हैं कि ये तो हो गई बात आपके आखेट या शिकार करने की। हम यहाँ पर देखें कि इसका विश्व वितरण जो है कि कहाँ-कहाँ पर ये आखेट का या शिकार का कार्य किया जाता है। तो हम देखते हैं इक्वेडोर में औका जनजाति जो रहती है इक्वेडोर की, वो ये कार्य करती है। कालाहारी के बुशमैन, कांगो बेसिन के पिग्मी या न्यू गिनी के पापुआन, ये जनजातियाँ जो हैं, जब हम निम्न अक्षांश की बात कर रहे हैं, निम्न अक्षांश मतलब हमारा जो ग्लोब है, अभी हमने बात भी की थी कि आखेट की जो प्रक्रिया है, आखेट का जो कार्य है, वो बहुत ठंडे क्षेत्रों में या बहुत उष्ण क्षेत्रों दोनों में ही किया जाता है। तो हम बात कर रहे हैं उच्च अक्षांशों में और निम्न अक्षांशों में। तो इसका मतलब हुआ कि आपके इस ग्लोब में पूरी जो आपकी पृथ्वी है, यहाँ आप देख रहे हैं कि बीचों बीच से भूमध्य रेखा होकर जा रही है। तो भूमध्य रेखा से लगभग साढ़े तेईस ऊपर और साढ़े तेईस नीचे की ओर, उत्तर और दक्षिण में, नदर्न हेमिस्फीयर में भी और सदर्न हेमिस्फीयर में भी। कर्क और मकर रेखा के बीच हम इसे निम्न अक्षांश कह रहे हैं। और आप देखते जा रहे हैं कि ज़ीरो डिग्री से जो अक्षांशों की वैल्यू है वो बढ़ रही है, ज़ीरो से टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, और हम एकदम जो नदर्न हेमिस्फीयर का लास्ट पॉइंट है जिसे हम पोल कहते हैं, ध्रुव कहते हैं, वहाँ पर इसकी वैल्यू हो जाती है 90 डिग्री। और ऐसा ही सदर्न हेमिस्फीयर या दक्षिणी गोलार्ध में भी हमें 90 डिग्री तक इसका विस्तार मिल रहा है। तो हम क्या देख रहे हैं कि हम भूमध्य रेखा से ऊपर की तरफ जा रहे हैं तो इसकी वैल्यू बढ़ रही है। तो नीचे की तरफ या भूमध्य रेखा के आसपास के क्षेत्र जो हैं वो निम्न अक्षांश में आएँगे, और जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ या नीचे में भी आगे की तरफ बढ़ते जाएँगे तो ये उच्च अक्षांशों में आते हैं। या हम कह सकते हैं कि कर्क, भूमध्य रेखा से कर्क और मकर रेखा के बीच निम्न अक्षांश में आते हैं, और लगभग हम साढ़े छियासठ डिग्री से ऊपर की तरफ, उत्तर की तरफ नदर्न हेमिस्फीयर में, और ऐसा ही दक्षिणी गोलार्ध या सदर्न हेमिस्फीयर में भी ये उच्च अक्षांशों में आते हैं।
तो पूरा जो उत्तरी क्षेत्र है, हम साढ़े छियासठ डिग्री के ऊपर की बात करें तो ये बहुत ठंडा क्षेत्र है होता है जहाँ पर हमेशा बर्फ जमी रहती है। तो ये बहुत शीत प्रदेश हो गए या ठंडे क्षेत्र या प्रदेश हो गए। और वहीं जब हम भूमध्य रेखा और उसके आसपास के क्षेत्र की बात कर रहे हैं, लगभग 10 से 15 डिग्री उत्तर और 10 से 15 डिग्री दक्षिण की तरफ, तो ये एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है, बहुत गर्म क्षेत्र होता है, क्योंकि हाँ, वर्ष भर सूर्य की किरणें यहाँ पर लंबवत होती हैं और ज़्यादा तापमान, हाँ, डेली वर्षा होती है, संवहनी वर्षा होती है, हम सभी को पता है, जिसके कारण यहाँ पर बहुत ऊंचे-ऊंचे वनस्पतियाँ और वृक्ष भी पाए जाते हैं। तो हम देखते हैं कि जब हम निम्न अक्षांशों की बात कर रहे हैं तो हमने देखा इक्वेडोर में औका, कालाहारी के बुशमैन, कांगो के पिग्मी और न्यू गिनी के पापुआन, ये इस कार्य को करते हैं। और जब हम उच्च अक्षांशों में चले जाएं तो उच्च अक्षांशों में हम देखें कि पूरा उत्तरी कनाडा, यूरोप और एशिया का जो उत्तरी क्षेत्र है, ये उच्च अक्षांशों के अंतर्गत ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर आ, हमेशा बर्फ जो है वो जमी रहती है, बर्फ आच्छादित क्षेत्र होता है। तो इसमें हम देखें कि यहाँ जो रहने वाली जनजातियाँ हैं वहाँ स्थल से ये कैरोबी, कस्तूरी और बैल का शिकार करते हैं। और वहीं जो जलीय क्षेत्र हैं या जलों से हम देखें कि सील, वालरस और व्हेल जैसी मछलियों का शिकार करके अपने भोजन से संबंधित या वस्त्र और आवास से संबंधित आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं। अब आ, हम इसी में देख लेते हैं कि आपके उत्तरी अमेरिका के जो रेड इंडियंस हैं, ये रेड इंडियंस जो हैं वो हिरणों का भी शिकार करते हैं। और साथ ही साथ आ, साइबेरिया है, साइबेरिया का जो युकागिर है और दक्षिणी चिली, यहाँ के लोग भी जो हैं वो स्थानीय तौर पर स्थल से और जलीय हिस्सों से, दोनों ही भागों से ये आ, शिकार करते हैं, आखेट करते हैं और अपना जीवन यापन करते हैं। तो ये हमने देखा कि भाई आखेट की बात हमने की। इसके बाद हम देखते हैं जो आपका दूसरा प्राथमिक आर्थिक क्रिया है या कार्य है, वो है आपका भोजन का संग्रहण करना। अच्छा बच्चों, क्या आपको पता है कि वर्तमान समय में आ, विश्व में ही नहीं भारत में भी और विशेष तौर पर भारत में तो आ, पशुओं के आखेट या शिकार पर प्रतिबंध लगा दिया गया है।
तो क्या आपने कभी सोचा कि शिकार पर प्रतिबंध क्यों लगाया गया है? वो इसलिए कि पहले के समय में जब शिकार किए जाते थे तभी हमने बताया था ना कि नुकीले पत्थर या लकड़ी के औजारों का प्रयोग किया जाता था। तो इनसे मरने वाले जो पशु थे उनकी संख्या बहुत ही सीमित होती थी और चूँकि तब मनुष्य की आवश्यकता भी बहुत सीमित थी तो बहुत कम पशुओं का वो शिकार करते थे। लेकिन अभी वर्तमान समय में हम देखते हैं कि इसका एक व्यापारीकरण हो चुका है और जो पशु मरते हैं उनकी खाल का, उनकी हड्डियों से, उनकी उनके दांतों से अलग-अलग प्रकार के सजावटी और उपयोगी सामान जो है वो बनाए जाते हैं। तो व्यापारीकरण हो जाने से बहुत वृहद पैमाने पर इनका शिकार होना शुरू हो गया था और स्थिति तो ये आ गई थी कि बहुत से ऐसे पशु हैं जो संकटापन्न स्थिति में आ गए थे, मतलब लुप्त प्राय होने की स्थिति में आ गए। और अभी भी पशुओं की बहुत सी ऐसी प्रजातियां हैं जो लुप्त प्राय होने वाली हैं। तो इस कारण से भारत में ही नहीं पूरे विश्व में भी जो पशुओं का शिकार है या आखेट करने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। लेकिन अभी वर्तमान समय में भी हम देखेंगे कि बहुत से ऐसी जनजातियां हैं, हाँ, दुर्गम क्षेत्रों में मिलने वाली जो जनजातियां हैं वो आखेट के द्वारा ही अपना जीवन यापन करती हैं।